Hello my YouTube family, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से आ गई हूँ एक home remedy face pack के साथ। तो ये विंटर्स के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है फ्रेंड्स, और विंटर्स में हमारे चेहरे बहुत ड्राई हो जाते हैं, तो ये ड्राई स्किन के लिए मैं face pack लेके आई हूँ। तो चलिए टाइम को वेस्ट ना करते हुए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है coffee और इसमें मैं अब ले रही हूँ कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल हमारे घरों में अक्सर रहता है फ्रेंड्स। और यहाँ मैं ले रही हूँ ये पीसा हुआ चीनी। आप मोटा वाला चीनी का बिल्कुल इस्तेमाल ना करें क्योंकि उससे आपके चेहरे पे रैशेस आ सकते हैं। और इनको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ ये हाफ़ कटा हुआ लेमन और इसको मैं अच्छे से निचोड़ लूँगी और फिर इनको मैं अच्छा सा एक पेस्ट बनाऊँगी। और ये हमारे स्क्रबर बनके बिल्कुल रेडी है। ये देखिए, ऐसे दो मिनट तक हम इसको चलाते हुए। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसे हम दो मिनट तक लगातार चलाएंगे ताकि सब कुछ अच्छे से मेल्ट हो जाए। और अब ये लगाने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लिया है और अब मैं इसे अपने फेस पे लगाऊंगी। फ्रेंड्स, इस रेमेडी को लगाते हुए हमें फेस को अच्छी तरीके से मसाज देना है क्योंकि जितना अच्छा हम मसाज देंगे उतना ही परफेक्ट रिजल्ट आएगा। तो इसमें बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करनी है और लगातार मसाज करते रहना है। पहले आप इसको अच्छी तरीके से पूरे फेस पे लगा लें और फिर इसे मसाज करें। फ्रेंड्स, coffee एक ऐसा नेचुरल इंग्रेडिएंट है जिससे हमारे स्किन के सारे प्रॉब्लम्स ख़त्म होते हैं, दाग सेल्स रिमूव होते हैं, हमारी स्किन टाइट होती है, हमारी स्किन लाइटनिंग होती है, हमारी स्किन मुलायम होती है। तो इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। जो लोग मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो वो प्लीज़ मेरी वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि आपके एक सब्सक्राइब से हमें बहुत सपोर्ट मिलता है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही मज़ेदार मैं वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर करती रहूँगी। तो फ्रेंड्स, मैंने बहुत देर तक मसाज किया है, काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया है। तो अब मैं इसे पानी से क्लीन कर लेती हूँ और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने जो पहले coffee का पेस्ट बना के रखा हुआ है उसी में मैं फिर आटे का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच आटा लिया है और अब मैं इसमें हाफ़ लेमन डाल रही हूँ। तो और इनको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी क्योंकि यहाँ पे हमें पानी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है और इनका अच्छा सा एक पेस्ट मैं बनाऊँगी। फ्रेंड्स, जिसके फेस पे पिंपल्स हैं वो प्लीज़ नींबू का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, वो इसके जगह पे गुलाब जल का इस्तेमाल करें। और आप देख सकते हैं यहाँ पे face pack बन के बिल्कुल रेडी है और अब मैं इसे अपने फेस पे लगाऊंगी और आप इसका रिज़ल्ट देखिएगा।
तो फ्रेंड्स, इसे मैं अपने फेस पे लगा रही हूँ और आप इसका रिज़ल्ट देखना, एकदम मैजिक वाला रिज़ल्ट आता है फ्रेंड्स। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना और कमेंट करके मुझे बताना कि आपको कैसी लगी ये रेमेडी, क्योंकि प्लस में ये home remedy है तो मतलब इसका तो कोई जवाब ही नहीं है। आप कोई भी छोटी बड़ी पार्टी में जा रहे हो तो आप इसे एक बार ट्राई करो, उसके बाद रेडी होके आप चले जाओ। पार्लर जाने की तो बिल्कुल ही ज़रूरत नहीं है। और प्लस में ये इसको आप किसी भी एज में लगा सकते हो, आप मेल हो फीमेल हो, आप लगा सकते हो। फ्रेंड्स, ये तो मैंने ड्राई स्किन के लिए बताया है और लेकिन जिनकी ऑयली स्किन है मैं उनके लिए भी वीडियो शेयर करूँगी, क्योंकि अभी विंटर्स आ गया है और विंटर्स में हमारे स्किन बिल्कुल ड्राई हो जाते हैं, तो मैंने आप लोगों के साथ में ये वीडियो शेयर की है। और जिनकी ऑयली स्किन है मैं उन सबको बता देती हूँ कि मैं आप लोगों के लिए भी एक वीडियो लेके आऊँगी जो कि बिल्कुल ऑयली स्किन के ऊपर ही होगा। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने इसे बिल्कुल अच्छी तरीके से लगा लिया है और अब मैं इसे 10 मिनट के लिए छोड़ दूँगी ताकि ये अच्छी तरीके से सूख जाए। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं 10 मिनट हो चुके हैं और अब मैं फेस वॉश करके आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने फेस वॉश कर लिया है और आप देख सकते हैं मेरे फेस को। मैंने कोई फेस वॉश का इस्तेमाल नहीं किया है, मैंने बस पानी से क्लीन किया है। और आप मेरे फेस को देख सकते हैं कितना ज़्यादा ब्राइट हो गया है, आप देख सकते हैं। हमें पार्लर जाने की क्या ज़रूरत है जब हमारे किचन में ही इतने अच्छे प्रोडक्ट्स हैं जिनसे मैं हम अपना face pack बना सकते हैं, तो हमें पार्लर जाने की क्या ज़रूरत है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक तो ज़रूर कीजिएगा, आप लोग लाइक नहीं करते हो। और लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि आपके सब्सक्राइब से हमें बहुत सपोर्ट मिलता है। Thank you.